नमस्कार दोस्तों, CGPSC knowledge hub clear CGPSC के इस यूट्यूब चैनल पे आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। हमने एक वीडियो डाला था कि परियोजना क्षेत्रपाल जो था एक पोस्ट, उसके लिए प्रेस रिलीज जो है जारी किया गया था। तो हम आज उसी के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे कि कब कब से फॉर्म भराना चालू हो रहा है और आपको फॉर्म कैसे भरना है, साथ ही सिलेबस में कुछ चेंजेस दिख रहे हैं उनके बारे में भी चर्चा करेंगे और आप कहीं पे फंसते हो फॉर्म भरते समय तो वहाँ पे आप कैसे हेल्प ले सकते हो, इन पूरे बातों पर हम आज जो है चर्चा करेंगे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, आप कमेंट करके भी बता सकते हैं कहीं पे भी आपको प्रोसेस में दिक्कत होगी तो आपको क्या करना है वो हम जो है आंसर करते रहेंगे जैसे हमको टाइम मिलेगा उसको देख के, तो आपको वहाँ पे सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। और अगर आप नए होंगे तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा ताकि जो भी वीडियोस आती है उनकी जो है जल्दी से जल्दी आप तक जानकारी हम पहुंचा सके और आपको मिल पाए तुरंत की तुरंत। तो चलिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। बात करें परियोजना क्षेत्रपाल की, वन क्षेत्रपाल जो जिसके समतुल्य ये पोस्ट था, तो आठ पोस्ट थे इसके। सहायक परियोजना क्षेत्रपाल के उनतालीस पोस्ट थे, क्षेत्र रक्षक के कितने थे, सैतालीस पोस्ट पोस्ट थे। तो यहाँ पे हमने देखा था कि क्या बोलते हैं पूरा पूरा पोस्ट था, ये सारे चीजों का आया था, लगभग 94 पोस्ट थे। तो इसका एक आपके पास जो है प्रेस रिलीज पहुंचा होगा जो हमारे द्वारा या फिर आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, जो ये वाला था। यहाँ तक हमने डिस्कशन भी किया था कैसे वेतनमान रहेंगे, कैसे पोस्ट रहेगा, पूरा कैटेगरी वाइज ही डिवाइडेड है, आप देख सकते हैं इस चीज को। छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम ने इस पोस्ट को निकाला हुआ था, इस पे पूरा हम चर्चा एक बार कर चुके हैं। आज की जो हमारी चर्चा रहेगी वो दूसरे चीजों पे रहेगी। तो ये है, एक तो आपको वेबसाइट पे जाना है, वेबसाइट रहेगा एच टी टी पी, यहाँ पे जो है आपको देख सकते हो दो डॉट वाला है, इसके बाद स्लैश दिया हुआ है C G vyapam dot C G state dot G O V dot in. सीधी सीधी बात है, सी जी व्यापम सर्च करो आप। सी जी व्यापम सर्च करने के बाद, बाद जो है आप क्या करो, सी जी व्यापम सर्च करने के बाद जो है आप सीधा सीधा जो है उसके होम पेज में जाकर पूरा जानकारी जो है आप प्राप्त कर सकते हो। तो उसको अभी छोड़िए, अभी आप ध्यान दीजिए इस चीज को, व्यापम परीक्षा निर्देश को, बाद में फिर हम पूरा प्रोसेस आपको बताते हैं। व्यापम परीक्षा निर्देश सहायक परियोजना क्षेत्रपाल भर्ती परीक्षा, ये पूरा नाम दिया गया है VAPR 2021। कभी भी मैं VAPR 2021 बोलूं या आप पढ़ो कहीं पे, समझ जाइएगा सहायक परियोजना क्षेत्रपाल भर्ती परीक्षा 2021 का आप क्या पढ़ रहे हो, जो भी नोटिफिकेशन है, जो भी इंस्ट्रक्शन है वो आप क्या पढ़ रहे हो उस पर पढ़ रहे हो, पूरा चीजें जो है जानकारी देख रहे हो, तो इसको समझिएगा। ऑनलाइन आवेदन आज से शुरू हो गया, आज है शुक्रवार 5 नवंबर 2021, तो आप आवेदन कर सकते हैं। अंतिम तिथि रहेगी 22 नवंबर 2021 सोमवार तक रात्रि ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप जो है पे कर सकते हो। त्रुटि सुधार करने के लिए इस तिथि दी है 23 से 25 नवंबर 2021। एक बात याद रखिएगा, यहाँ पे Cgpsc जैसा दस रुपए का शुल्क नहीं है, पचास रुपए का शुल्क लगेगा अगर आप कोई भी चेंजेस करते हो तो। बिल्कुल ध्यान से पहले बार में ही भर लीजिएगा ताकि पचास रुपए आपका बच जाए, तो यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। ये आप जो है इसको फन में मत लीजिएगा, बट ये सही बात है। पचास रुपए भी क्यों इंसान अपना जेब का खर्चा करे, बहुत बड़ी बात होती है। तो इसको ध्यान से भरिएगा, कभी भी आप करते हैं त्रुटि सुधार करने में फिर पचास रुपए चल देगा, फिर गड़बड़ हो जाएगा आपका। उसके अलावा व्यापम की वेबसाइट पर प्रवेश पत्र जारी होगा बोला है दो दिसंबर 2021 को, गुरुवार को। अब देखो कब आता है। परीक्षा की तिथि 12 दिसंबर निर्धारित है। देखते हैं इस ये जो है बढ़ता है या 12 दिसंबर ही रहता है, ये आगे आपको पता चल जाएगा। संभावित तिथि है ये 12 दिसंबर को अभी ध्यान में रखते हुए चलना है। परीक्षा का समय दो बजे से पाँच पंद्रह तक रहेगा, मतलब दोपहर में ये एग्जाम आपको देने जाना है। सुबह से एग्जाम नहीं होगा, दोपहर से एग्जाम होगा। ऐसा इसलिए भी किया जाता है कई बार कि पहली पाली में किसी और एग्जाम को अगर ऑर्गेनाइज कर रहा है तो दूसरी पाली में फिर वो दो से पाँच पंद्रह वाले लोगों को दिया जाता है। तो देखिएगा अभी कोई और पेपर वहां पे हो रहा है क्या सेम डेट पे, तो ये समय दिया गया है। उसके अलावा पांच जो संभाग हैं हमारे, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग, उसके अलावा अंबिकापुर, जगदलपुर, यहाँ जो आता है वहीं होगा पेपर। अंबिकापुर जगदलपुर कोई संभाग नहीं है। मैंने क्यों बोला, क्योंकि बस्तर क्षेत्र में जगदलपुर और अगर आप सरगुजा क्षेत्र में जाते हो तो अंबिकापुर, इन्हीं मुख्यालयों पर क्या होने वाला है, एग्जाम होने वाला है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि मुझे पांच संभाग का नाम नहीं पता है, मुझे पता है, बट मैं डायरेक्ट मुख्यालयों का नाम ले रही हूँ, ठीक है। उसके अलावा परीक्षा शुल्क सामान्य वर्ग है तीन सौ पचास रुपए, ओबीसी का है पिछड़ा वर्ग का दो सौ पचास रुपए लगेगा, एस टी एस सी निःशक्त जन के लिए दो सौ रुपए निर्धारित है। तो ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा इस चीज को। त्रुटि सुधार का मैं बार बार बोल रही हूँ, पचास रुपए एक्स्ट्रा ना देना पड़े, उससे अच्छा पहली बार में अच्छे से फॉर्म भरिएगा। देख लीजिए आप पूरे इंस्ट्रक्शन। थोड़ा सा चेंज हुआ है इसमें। सहायक परियोजना क्षेत्रपाल का जो पद है उसके लिए शैक्षणिक अर्हता, इसको पहले देख लीजिए। यहाँ पे लिखा है निम्नांकित विषयों से आपको मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कम से कम एक विषय के साथ स्नातक उपाधि होना अनिवार्य है। इसमें या तो कृषि या बॉटनी, या तो आप केमिस्ट्री से हो, या वानिकी यानी कि फॉरेस्ट्री से हो, या जियोलॉजी से हो, या गणित से हो, या भौतिकी से हो, या जीव विज्ञान। तो यहाँ पे एक चीजें तो समझ में आ रही है कि यहाँ पर जो है आपको मे बी इंजीनियरिंग वालों को यहाँ पे ना दे। एक बार चेक कर लीजिएगा, मैं श्योर नहीं हूँ। जितने लोग इंजीनियरिंग वाले हैं उनको यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा चीज़ जो है मेंशन नहीं किया गया है, तो शायद ये इंजीनियरिंग वालों के लिए ना हो, ठीक है। तो एक बार चेक कर लीजिएगा इसको। शारीरिक मानदंड की अगर बात करें तो ऊंचाई पुरुष के लिए एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर है, महिला के लिए एक सौ पचास सेंटीमीटर है। एसटी है तो थोड़ा सा छूट देता है, एक सौ बावन सेंटीमीटर पुरुष के लिए, एक सौ पैंतालीस सेंटीमीटर महिला के लिए। सीना दोनों के लिए दिया गया है, जैसे उन्यासी सेंटीमीटर पुरुष को, पुरुष को होना चाहिए, चौहत्तर सेंटीमीटर महिला को होना चाहिए। न्यूनतम सीना विस्तार पाँच सेंटीमीटर पुरुष का होना चाहिए, महिला के लिए पाँच सेंटीमीटर जो है इसके लिए भी है विस्तार, मतलब आपको आ, सीना जो फुलाना है उसके बाद पाँच सेंटीमीटर आपको बढ़ना चाहिए। शारीरिक क्षमता परीक्षण चार घंटे पैदल चलना है, लड़के तो 25 किलोमीटर चलेंगे चार घंटे में, लड़कियां हैं तो 14 किलोमीटर चार घंटे में चलेंगी। जिनको चलने का आदत अच्छा होगा वो उसके लिए बहुत अच्छे से कर सकती है। सबसे पहले तो एक तो cgvyapam जो है क्या लेगा, cgvyapam क्या लेगा, एग्जाम लेगा। एग्जाम जैसे ही होगा तो यहाँ से जैसे एग्जाम देते हो आपको, आपको क्या होगा, फिर फिजिकल होगा, ठीक है। फिजिकल के बाद क्या होगा, फिजिकल के बाद दोनों की मेरिट देखी जाएगी। मेरिट के आधार पे, कुल प्राप्त अंकों के आधार पे जो दोनों का मार्क्स मिलेगा उसके आधार पे गुणानुक्रम एवं वर्ग प्रवर्गवार ये क्या किया जाएगा, चयन किया जाएगा कि जो भी कैंडिडेट है वो एलिजिबल है या नहीं इस पोस्ट के लिए। तो पूरा नया चीजें दिखेंगी इसमें आपको। उसके अलावा अगर आप बात करते हैं ऑनलाइन फॉर्म की, तो ऑनलाइन फॉर्म की या कोई भी चीज़ इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ना है आप कैसे कर सकते हो। सबसे पहले गूगल में जाओ, cgvyapam सर्च करो, फर्स्ट वाला ही आएगा बड़ा बड़ा लिखा हुआ C G Vyapam, C G government, C G Vyapam dot C G state G O V dot in, ये बड़ा बड़ा लिखा हुआ आएगा। इसके बाद क्या करना है, जैसे खोलोगे आपको दूसरा पेज ही वाला दिखेगा। मैंने एक ही साथ दो पेजों को लिया हुआ है, थोड़ा सा समझिएगा इस चीज को। तो दूसरे पेज पे जाओगे, सबसे पहले तो ऊपर हेडलाइन ही चल रहे हैं, मतलब आपको समझ में आ जाएगा आगे हमारा पोस्ट। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन पे जाओ, सबसे अच्छा है, यहाँ पे आपको सिंगल सिंगल मिल जाएगा। वैसे एक साथ ही देखना है तो ये देखिए, ये प्रेस विज्ञप्ति वाला या फिर बोल सकते हो जो इंस्ट्रक्शन होते हैं डायरेक्ट ही मिल जाते हैं। पर अगर आप देखें तो आपको सीधा सीधा ऑनलाइन एप्लीकेशन को अगर आप क्लिक करते हो तो आप सीधा इस पेज पे पहुंच जाओगे, जहां से आप अपने हिसाब से चूज करते सकते हो कि आपको किस में जाना है। बात करेंगे हमारा आज का टॉपिक क्या है, राज्य वन विकास निगम लिमिटेड द्वारा जो सहायक परियोजना क्षेत्रपाल की भर्ती परीक्षा है, हमको उस पर जाना है क्योंकि हमारा काम आज उस पर है, हम उसी पर चलते हैं। ये वाला ऑप्शन को हमने क्लिक किया, क्लिक करेंगे तो आपको एक पेज ओपन होगा, जो पेज आप सामने देख पा रहे होंगे वही पेज ओपन होगा। इस पेज को ओपन करोगे आपको न्यूज़पेपर एडवर्टाइजमेंट न्यूज़पेपर में कैसा आया था वो यहाँ से मिल जाएगा। उसके अलावा आपको विभागीय नियम मिल जाएंगे, व्यापम परीक्षा निर्देश भी मिल जाएंगे, सिलेबस भी मिल जाएगा। इवन हर हर चीजें हैं, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन देख सकते हो, फॉर्म भरने के लिए इंस्ट्रक्शन देख सकते हो, कैसे कैसे आपको भरना है, क्या भरना चाहिए। एप्लीकेशन का सैंपल भी देख सकते हो, बैंक इंस्ट्रक्शन, बैंक में आपको कैसे डिटेल भरने हैं ये भी दिख जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे जो भरना है वो यहाँ पे कर सकते हो। नौवें नंबर का आपके लिए इंपॉर्टेंट किस लिए है, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन आप भरना चाहते हो उसके लिए है। बाद में एप्लीकेशन का स्टेटस देखना है तो यहाँ पे जा सकते हो। ट्रांजैक्शन का जो है मतलब स्टेटस देखना है तो यहाँ पे ग्यारहवें नंबर पे जा सकते हो। तो सारी चीजों का यहाँ पे क्या है दिया हुआ है। हम अगर बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन की तो डायरेक्ट हम उसी पर चलेंगे। उसके अलावा हम सिलेबस की बात करेंगे, बैंक इंस्ट्रक्शन भी थोड़ा सा देख लेंगे कि आप वहां पे अगर फंसते हो तो कैसे हेल्प ले सकते हो। अगर आपको instruction to fill the form इस पर जाना है तो पूरा जैसे जैसे फॉर्म में दिए हुए जो चेक बॉक्स है उनका पूरा शुरुआत से आखिरी तक है, कैसे कैसे आपको इंफॉर्मेशन भरना है और आपको सिलेक्ट करना है। तो बिल्कुल आपको परेशान नहीं होना। अगर आपको कुछ भी नहीं आता है तो पहले आप इंस्ट्रक्शन को पढ़ो जो पांचवें नंबर पे दिया है और छठवें नंबर पे दिया है, खास करके ये दोनों। उसके अलावा आपको ये बैंक वाला जो इंस्ट्रक्शन है, ये पांचवा, छठवां और आठवां, ये इतना को भी आप पढ़ते हो तो आपको समझ में आ जाएगा आपको क्या काम करना है। उसके अलावा मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ आपको एप्लीकेशन फॉर्म में कैसे करना है। देखिए यहाँ पे हाँ क्लिक करोगे जैसे ही नीचे लिखा रहता है शैक्षणिक अर्हता एवं शारीरिक मानदंड के रखते हैं करके। उसके अलावा क्या आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं, दोनों को अगर आप क्लिक करते हो, नहीं हो तो नहीं में डाल देना। क्लिक करते हो पूरा फॉर्म खुलेगा। एक चीज याद रखिएगा, फॉर्म में 40 केबी से 60 केबी, 40 से 60 केबी तक आपका फोटो होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं होना चाहिए। और अगर सिग्नेचर की बात करेगा तो 20 से 40 केबी। यहाँ पे सिग्नेचर पहले चूज कर लीजिएगा फाइल से, अगर आप मोबाइल से करते हो मोबाइल से कर लीजिएगा, लैपटॉप है तो लैपटॉप का जो भी आपका पाथ है वहां पे सिलेक्ट करिएगा, यहाँ पे चूज फाइल में। उसके बाद अपलोड भी करते जाइएगा साथ में। अगर ये आप अपलोड नहीं करेंगे तो आपका फोटो आएगा ही नहीं। बहुत के साथ दिक्कत होती है, अपलोड तो कर रहे फोटो कैसे नहीं आ रहा, फोटो कैसे नहीं आ रहा। यहाँ पे अपलोड, यहाँ सेलेक्ट करके अपलोड का ऑप्शन दबाना जरूरी होता है। फिर बेसिक इन्फॉर्मेशन वही आपका नाम पता, तो इसके बारे में आप जो है फिल इंस्ट्रक्शन मतलब जो फिल एप्लीकेशन फॉर्म के लिए जो है इंस्ट्रक्शन दिया है उसको आप पढ़िए। अगर कोई नहीं समझ में आता है तो वहां पर से आप चेक कर सकते हैं। वैसे पूरी चीजें समझ में आ जाएगी आपको, पता है मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उसके अलावा आप दिव्यांग है या नहीं, भूतपूर्व सैनिक है या नहीं, यही सब पूछता है। हिंदी में भी बाकायदा लिखा हुआ है। उसके बाद डिक्लेरेशन देना जरूरी है, एक चेक बॉक्स रहेगा उसको क्लिक करके कुछ कोड रहते हैं वो डाल के जो है आगे बढ़ जाइएगा। उसके बाद पेमेंट आएगा, फिर डायरेक्ट पेमेंट ऑप्शन पे जाके आप कर सकते हो। तो वहां तक सिक्योरिटी रीजन की वजह से मैंने सारे डिटेल को डाल के नहीं रखा है, तो आप उसको समझिएगा। उसके लिए मैं आपको एक हिंट दे देती हूँ आपको क्या करना है। तो आपको करना क्या है, जो हमें ये वाला पेज खोल के रखे थे ना जहाँ पे सारी चीजें आ रही थी, यहीं पे जाइएगा। उसके बाद आप क्लिक करिएगा ये वाला को, instruction to fill the form को। ये वाला को अगर आप करते हो ना तो फिर पेज खुला, जो पीडीएफ खुलेगा, उसके बाद पूरा विधि यहाँ पे बताई हुई है, कैसे नाम डालना है, पता डालना है, डिक्लेरेशन के बाद क्या करना है, ये सारी चीजें यहाँ पे दी हुई है, इसको आप देख लीजिएगा। और बैंक वाला भी है तो उसको मैं लास्ट में बताऊंगी, उसको भी देख लेंगे। पहले हम थोड़ा सा बात किसी और चीज के बारे में कर लेते हैं जो है सिलेबस, क्योंकि परीक्षा योजना आपको जानना जरूरी है। दो भाग में होगा, बताई चुकी हूं मैं। पहला क्या होगा, लिखित परीक्षा, दूसरा होगा फिजिकल। उसके अलावा लिखित परीक्षा की बात करें 150 नंबर का होगा, एक सौ, सॉरी, 150 क्वेश्चन का होगा और 150 दूनी 300, 300 मार्क्स इसके होंगे। दो नंबर के जो है एक क्वेश्चन होंगे, तीन घंटे का समय दिया रहेगा। तीन घंटे का समय में आपको 150 क्वेश्चन करने हैं, अपने हिसाब से बांट लीजिएगा आपको कैसे करना है। चार भाग ये परीक्षा में दिखेंगे। भाग एक जो सामान्य ज्ञान है केवल छत्तीसगढ़ का 30 नंबर का, तो समझ लीजिए जो केवल छत्तीसगढ़ को पकड़ पढ़ के पेपर निकालना चाहते हैं उनके लिए इंस्ट्रक्शन है भैया, छत्तीसगढ़ भी नहीं है यहाँ पे, तो पूरा पूरा 60 नंबर का क्या है साइंस यहाँ पे बैठा है कब्जा करके, तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा।
उसके अलावा भाषा है, हिंदी, अंग्रेजी, छत्तीसगढ़ी भी आपको आना चाहिए, रीजनिंग आपको आना चाहिए, लॉजिकल हो गया, तार्किक योग्यता बोल सकते हो, छोटे छोटे संख्यात्मक कार्य है, ये सभी आना चाहिए आपको। मैथ्स की बात करें तो उसको डाल दिया गया है भाग चार में, जो कृषि वाला पार्ट है उसी के साथ डाल दिया, कृषि वाला बोल रही हूँ, जो साइंस वाला पार्ट है उसके साथ डाल दिया गया है, यानी कि कृषि, जीव विज्ञान, वनस्पति शास्त्र वाले पार्ट में उसको भी डाल दिया गया है। बहुत लंबा सिलेबस है, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे जल्दी जल्दी करते हैं। एक चीज और ध्यान रखिएगा, आपके लिए जो है मिनिमम पासिंग मार्क भी यहाँ पे निर्धारित है। यदि आप जनरल है तैंतीस परसेंट, अगर आप S T S C O B C से आते हैं तो तेईस परसेंट आपके लिए जरूरी है। उसके अलावा बाद में फिजिकल होगा, पहले एग्जाम होगा। ये बहुत लोगों को दिक्कत रहती है, फिजिकल पहले होगा एग्जाम बाद में होगा कि पहले होगा, इसमें ही कचर कचर चलते रहता है लोगों के दिमाग में। तो इसके लिए ध्यान रखिएगा आप पूरा पूरा क्या ध्यान रखना है आपको, पहले आप पढ़ो, एग्जाम दो, उसके बाद फिजिकल के लिए तैयारी करो, दोनों साथ साथ करते रहो। थोड़ा सा मेरा जो लैंग्वेज है थोड़ा सा आप लोग के लिए एडजस्ट करने के लिए आप लोग के समझ आने तक की ही रखा है मैंने, आज थोड़ा प्रोफेशनल लैंग्वेज यहाँ पे नहीं यूज किया हुआ है, इसको ध्यान रखना। जैसे ही आप सेलेक्ट होते हो, आपका अच्छा मेरिट लिस्ट पे आता है, उसके बाद आपको फिजिकल के लिए बुलाता है, आप वहां पे भी मेरिट पार कर लेते हो, तो आपको जितने पोस्ट हैं, मान लीजिए नाइन्टी फोर पोस्ट है तो नाइन्टी फोर के तीन गुना आपको क्या किया जाएगा, यहाँ पे जो है सिलेक्शन के लिए बुलाया जाता है, मतलब फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। उसके बाद ही ये पोस्ट निर्धारित होता है, मतलब किस व्यक्ति को दिया जाना है, फिर वो आगे की प्रोसेस होती है, सत्यापन वगैरह करना है। तो पहले एग्जाम देना है, फिर जितने लोग एग्जाम देंगे उनके, उनका जो है, अब 94 पोस्ट है मान लीजिए, तो 94 का तीन गुना को बोलेगा भैया फिजिकल देने आओ, उसके बाद उस, उसमें से 94 को चूज करेगा। मतलब अगर एक पोस्ट के पीछे तीन लोग लड़ाई करेंगे, सीधी सी बात है, एक पोस्ट पाना है, तीन लोग क्या करेंगे, झगड़ा करेंगे, इसके लिए झगड़ा नहीं है मतलब फाइट करेंगे फिजिकल में, आगे आए आगे आए वाला। चलिए सिलेबस पे बात करते हैं। छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान पूरा CGPSC का टॉपिक है, सब चीज देख लो, खनिज है, उद्योग है, ऊर्जा है, प्रशासनिक ढांचा, सामान्य प्रशासन, पंचायती राज, दुनिया भर का ये सब चीज जो, जो भी चीजें CGPSC में वो सब मिलेगा आपको। अर्थव्यवस्था है, वन है, कृषि है, है ना, जनजाति है, परंपरा, तीज त्योहार, साहित्य, नृत्य, अरे सब कुछ है। सारी चीजें अगर आप CGPSC की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, पूरे पूरे आपको मिल जाएंगे। इतिहास, स्वतंत्रता आंदोलन पूरा पूरा तीस नंबर का रहेगा। उसके बाद लैंग्वेज पढ़ो, सामान्य हिंदी है, इंग्लिश है, उसके अलावा छत्तीसगढ़ी है। तो ये तीनों लैंग्वेज आपको जानना जरूरी है, उसके बारे में पढ़ लीजिएगा, आपको पूरा हमारे टेलीग्राम चैनल पे क्या है ये मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पे ये पूरा डला हुआ है, वहां से आप देख सकते हो पूरे चीजों को। रीजनिंग में देखो, बुद्धिमत्ता परीक्षण दिया है, निर्णय नीति निर्माण, ये सब चीज को दिया है, सामान्य मानसिक योग्यता, मूल संख्यात्मक कार्य, संचार कौशल तक को डाल दिया गया है। मतलब CGPSC का सीट सेट वाला अगर आप पढ़ते हो यहाँ काम आ जाने वाला है। उसके बाद भाग चार देखो जो सबसे ज्यादा है, साठ नंबर का है। देखते हैं है क्या इसमें। कृषि है, जीव विज्ञान है, वनस्पति शास्त्र, रसायन शास्त्र, वानिकी, भूगर्भ विज्ञान, गणित और भौतिक विज्ञान। अब आप समझ गए होंगे कि इन्हीं सब्जेक्ट को क्यों रखा है योग्यता में। अगर आप इनमें से किसी एक सब्जेक्ट से भी आप ग्रेजुएशन हैं तो समझ लीजिए आप इस एग्जाम के लिए क्या है, एलिजिबल हैं। इंजीनियरिंग वालों का और मेडिकल वालों का मैं इसमें श्योर नहीं हूँ, इसलिए मैं नहीं बताऊंगी। आप लोग एक बार पूछ के देखिएगा कि आप भर सकते हैं या नहीं, क्योंकि इसमें बाकायदा लिख दिया है इन सारे चीज़ों के बारे में, तो मेरे ख्याल से इसके अलावा दूसरों को इसमें डालने की अनुमति शायद ना हो, एक बार देख लीजिएगा। कृषि विज्ञान का यहाँ पे सिलेबस पूरा दिया हुआ है, लगभग acf जैसा ही सिलेबस मिलेगा, पढ़ लीजिएगा पूरा इंस्ट्रक्शन, ज़्यादा लंबा हो जाएगा वरना वीडियो। मैंने वैसे आज हल्के लैंग्वेज में बनाने का प्रयास किया है। उसके अलावा जीव विज्ञान, जंतु विज्ञान जो भी है आपका, वनस्पति शास्त्र पूरा मिल जाएगा, रसायन यहाँ पे मिल जाएगा, उसका भी टॉपिक है, वानिकी है, भूगर्भ विज्ञान जिन लोग नहीं जानते होंगे उनको बता दूं, इसको बोला जाता है जियोलॉजी। इसके अंतर्गत भूगर्भ में क्या है आपको पढ़ना होता है। वैसे ये ग्रेजुएशन पे एक सब्जेक्ट होता है, अगर आप बीएससी किए होंगे, कई लोग किए रहते हैं, जैसे मेरे, मैंने तो नहीं किया है बट मेरे साथ वालों ने इस पर किया हुआ है, ये बिल्कुल आपको मिल जाएगा। उसके अलावा आपको गणित भी इसी में क्षेत्र में मिलेगा, गणित भी पूरा मेंस का सिलेबस जैसे ही पूरा सारी चीजों को डाल दिया गया है, प्री जैसे सिलेबस, दूरी, चाल, समय अनुपात, समानुपात, ये सब त्रिभुज चतुर्भुज भी इवन दिखेगा इसमें। तो ये लगभग जो है मिक्स मिला जुला रूप है, कह सकते हो आप। व्यापम और CGPSC का जैसा रहता है दोनों का मिक्स वाला सिलेबस गणित का दिखेगा। भौतिक विज्ञान है, इसका भी है ऊर्जा के स्रोत, प्रकाश है, प्रकाश का अपवर्तन है, विद्युत उसके प्रभाव, ये पूरा चीजें दिख रहा है आपको। पूरा इसको पढ़ना है, पूरे सिलेबस को ध्यान से समझना है, पूरा चीजें आप टेलीग्राम पे प्राप्त कर सकते हो। जो मैं बता रही थी बैंक इंस्ट्रक्शन का, अगर किसी को पेमेंट करने में प्रॉब्लम हो तो आप यहाँ पे बैंक इंस्ट्रक्शन वाला ऑप्शन को देख लीजिएगा। Net banking, credit card, debit card तीनों का ऑप्शन है। यहाँ से आपको जो है आपको जो पद्धति सेलेक्ट करनी होगी आप कर सकते हो। जैसे नेट बैंकिंग सेलेक्ट करोगे तो ये नौ प्रोसेस आपको दिख रहा है कैसे करना है, यहाँ पे देख लीजिए या फिर पढ़ लीजिएगा आप, इंस्ट्रक्शन मिल जाएंगे पूरे पूरे। उसके अलावा क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड का भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ तक हमने कुछ बनाने का प्रयास किया है ताकि आपको एक बार हम क्या करें, जानकारी दे दें कि आपके पास कैसे कैसे ऑप्शन है कि आप देख सकते हो, पूरी तरीके से समझ सकते हो, फिर फॉर्म भर सकते हो। ध्यान रखिएगा पचास रुपए आपको त्रुटि सुधार में नहीं देना है, तो पहले पूरा प्रोसेस को पढ़िए, बहुत टाइम है अभी, पांच से बाईस दिसंबर, बाईस नवंबर तक है ये जो चलने वाला है एप्लीकेशन फॉर्म भरने की प्रक्रिया। तो पहले एक दिन आप साइट पे जाके खोलिए, पूरे सब चीज को समझिए, उसके बाद फिर ऑनलाइन आवेदन पे जाके पूरा जो है अप्लाई कर सकते हैं आप। तो बिल्कुल ध्यान से करिएगा। और ये जो है आप लोग के लिए परियोजना क्षेत्रपाल के लिए था ये पूरा पूरा। इसके अलावा जो भी जानकारी आती रहेगी हम तो डालते रहेंगे वीडियो, एमसीक्यूज वगैरह। तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अभी के लिए विदा दीजिए, धन्यवाद। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।